इस संसार में हम खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाएंगे। जो आज हमारा है वह कल किसी और का होगा। इसलिए हम अपने जीवन में जो भी करते हैं उसे पूरी श्रद्धा के साथ अपने इष्ट देव को अर्पण कर देना चाहिए। जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका Aadhunik manee mantr में। जानते हैं क्या कहते हैं आपकी राशियां, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। आज का पंचांग 19 सितंबर 2022, दिन सोमवार, आश्विन मास की कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि, आर्द्रा नामक नक्षत्र आज होगी। आज का राहु काल सुबह सात बजकर चालीस मिनट से सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। आज का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। दिशा शूल पूर्व दिशा। यदि आप किसी कारणवश इस दिशा में यात्रा कर रहे हैं तो दर पर देखकर या पुष्प खाकर घर से बाहर जाएं, लाभकारी होगा। मित्रों, यदि आप भी किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं तो अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आप अपना जन्म डिटेल और अपने क्वेश्चन के साथ कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। तो चलिए मित्रों, आज का राशि फल जान लेते हैं। मेष राशि, आपको समय फिलहाल रेंगता हुआ महसूस हो रहा है, लेकिन धीरज रखें और अपनी उत्सुकता भी बनाए रखें। हालांकि आपको अपने किसी वादे या किसी निजी संबंध की खातिर कुछ समय के लिए अपने लक्ष्यों को एक तरफ करना पड़ सकता है। अपने साथी के साथ विवादों और गलतफहमियों से बचें। अधिक परेशान ना हो। थोड़ा सा योजना बनाकर चलेंगे तो आसानी से अपने दोनों एजेंडा पूरा कर पाएंगे। स्वास्थ्य और कल्याण, आज स्थिति आपके लिए कुछ मुश्किल हो सकती है। या तो आपको दवाइयों से रिएक्शन हो सकता है या स्वास्थ्य संबंधी एक से अधिक तकलीफ हो सकती है, लेकिन ये सब जल्द ही समाप्त भी हो जाएगा। आपको बस किसी ऐसे विशेषज्ञ से सलाह लेनी है जो इस मामले में काफी कुशल हो। प्यार और संबंध, आप अपने पार्टनर की किसी काम भाव भंगिमा से आश्चर्यचकित रह जाएंगे। अगर आप अंतरंग डिनर आदि पर जाते रहे हैं तो आज भी ऐसे ही एक मजेदार लेकिन पारिवारिक डिनर पर जा सकते हैं, जिसमें सारे परिवार को एक साथ होने का मौका मिल सकता है। अगर आप सिंगल हैं तो इस काम भाव भंगिमा से अपने आप को उनके बारे में नई बातें और इसके आधार पर भविष्य का फैसला लेने में मदद मिलेगी। करियर और धन, आज का दिन काम और कार्य क्षेत्र के हिसाब से काफी हद तक शांत रहेगा। आज का दिन घटनाओं रहित रहेगा, जिससे कि आपको अपने व्यस्त कार्यक्रम में से थोड़ी राहत मिलेगी, जिसकी तलाश आपको काफी समय से थी। इस समय की आप सराहना करें और इसे मनोरंजन में बिताएं और उन खुशनुमा पलों को भी याद करें जो अपने अपने कार्य क्षेत्र में महसूस किए हैं। शुभ अंक एक, शुभ रंग नारंगी और सुनहरा। उपाय, बहन, बेटी व मौसी का सम्मान करने से आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। मित्रों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट में अपनी प्रॉब्लम हमें बताएं ताकि हम आपके लिए उपाय बता पाएं। आप सभी का धन्यवाद। जय श्री राम।